नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। जैसा कि कुछ बच्चों ने क्वारी डाली हुई थी कि compartment exam का Syllabus एक बार बता दीजिए। तो बेटा नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के बच्चों का रिज़ल्ट आ गया है इकतीस तारीख को। ठीक है, कल आप लोगों ने अपना रिज़ल्ट देख लिया था, आप लोगों को पता चल गया होगा नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के बच्चों को कि हमारा कंपार्टमेंट है और किस सब्जेक्ट में है। अब जल्दी ही कंपार्टमेंट के एग्ज़ाम भी आने वाले हैं, डेट शीट भी मैंने अपलोड कर दी है, सत्रह तारीख से आप लोगों के compartment exam है। तो आपके दिमाग में एक क्यूरियोसिटी है कि भाई Syllabus क्या है कंपार्टमेंट का। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे Syllabus की, लेकिन उससे पहले अगर आप ShikshaPravah पर पहली बार आए हैं, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की सभी यूज़फुल वीडियोस के लिए और CBSE अपडेट्स के लिए। तो बेटा नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए वीडियो है जो CBSE बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये ज, जिस तरीके से मैंने इस Syllabus को खोला है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो सीधा इस पेज पर खुलेंगे। मैं आपको इसको एक बार खोल कर के भी दिखा दूँगी, लेकिन उससे पहले हम लोग नाइन्थ क्लास का Syllabus, जैसे ओपन लिंक यहाँ पे लिखा हुआ है, हम जाएँगे तो नाइन्थ क्लास के सभी सब्जेक्ट का Syllabus यहाँ पर आ जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आ जाएगा। सबसे पहले जो आपका कंपार्टमेंट Syllabus है वो Syllabus वही रहने वाला है जो आपका इससे पहले था और आपने एनुअल एग्ज़ाम के लिए तैयारी की थी। Syllabus आपका कोई चेंज नहीं हुआ है, कोई कम नहीं हुआ है, ना ही बढ़ाया गया है। सेम वही Syllabus है जिसके बिहाफ पे आप लोगों ने अभी अपने एनुअल एग्ज़ाम दिए हैं। लेकिन अगर आपके पास Syllabus नहीं है वो, तो आप इस तरीके से आ, मतलब अपने Syllabus का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। समझ लीजिए कि आपका सोशल साइंस में कंपार्टमेंट है, तो सोशल साइंस हिंदी मीडियम, जब आप सोशल साइंस हिंदी मीडियम पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप लोगों का जो Syllabus है वो आ जाएगा और कौन सी यूनिट कितने नंबर की आ रही है वो भी आपको पता चल जाएगी। आपको पता रहेगा कि कौन सी यूनिट से हमें तैयारी करनी चाहिए जिससे कि हम ज़्यादा नंबर लेकर के आ सकें। ये जो Syllabus है बेटा आपका दो टर्म में डिवाइड है, ठीक है। एक तो आपका जो मिड टर्म के एग्ज़ाम हुए थे, ठीक है, जिसको यहाँ पे मध्यावधि परीक्षा लिखा हुआ है, और सेकंड है जो आपका एनुअल एग्ज़ाम हुआ था। तो एनुअल एग्ज़ाम में आपका मिड टर्म Syllabus भी आ रहा होता है कुछ कुछ, और एनुअल वाला तो आ ही रहा होता है। तो उसी के हिसाब से आपको यहाँ पर तैयारी कर लेनी है। किसी भी सब्जेक्ट का Syllabus आप यहाँ पर इस तरह से ओपन कर सकते हैं। इसके साथ ही ये मैंने आपको नाइन्थ का दिखाया है। अगर हम बैक जाएंगे और इलेवेंथ क्लास के लिंक को क्लिक करेंगे तो ये इलेवेंथ क्लास के सभी सब्जेक्ट का Syllabus यहाँ पर आप लोगों को दिख जाएगा। इंक्लूडेड देखिए जैसे इंजीनियरिंग ग्राफिक के भी कुछ स्टूडेंट्स हैं, इसके अलावा हिस्ट्री, होम साइंस, सभी सब्जेक्ट का हिंदी एंड इंग्लिश में आपको यहाँ पर सिलेबस मिल जाएगा। समझिए हम पोल साइंस खोल रहे हैं इंग्लिश मीडियम इलेवेंथ में, पोल साइंस में हमारा बैक है, कंपार्टमेंट है, ठीक है। तो ये पोल साइंस का पूरा सिलेबस यूनिट वाइज के हाँ भाई कौन सी यूनिट कितने मार्क्स की आ रही है वो सारी डिटेल यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी मिड टर्म और एनुअल टर्म की। इसके साथ ही साथ बेटा आप, आप इस लिंक को खोलेंगे कैसे, तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो मैं इस लिंक को एक बार आपको खोलना बता देती हूँ। तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र में जा सकते हैं, आप अपने गूगल पे जा सकते हैं और जैसे ही आप अपने गूगल आइकन को क्लिक करेंगे वहाँ पर आपको उस लिंक को पेस्ट कर देना है। ये देखिए लिंक को जैसे मैंने कॉपी कर लिया है, उस कॉपी के बाद मैं इस लिंक को पेस्ट कर रही हूँ। आप चाहे याद भी कर लीजिए, वैसे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Edustat dot nic dot in edu syllabus S T M L और उसके बाद आप ये सर्च करेंगे तो आप सीधा इस पेज पर आ जाएंगे जिस पेज से हमने इस वीडियो को स्टार्ट किया था। यहाँ पर आपका क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक का सिलेबस है, ठीक है। और ये वाला जो सिलेबस है बेटा वो आपका सेशन बाईस तेईस का सिलेबस है। इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखेंगे कि डिपार्टमेंट ने तेईस चौबीस जो बच्चे पास हुए हैं और अभी नई क्लासों में आए हैं तो तेईस चौबीस का सिलेबस भी डिपार्टमेंट ने अपलोड कर दिया है। तो आप तेईस चौबीस के सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी नहीं करेंगे, आप तैयारी करेंगे बाईस और तेईस के अकॉर्डिंग, ठीक है बेटा। होप की वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा, आपके डाउट्स क्लियर रहे होंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और आप सभी बच्चों को आपके compartment exam के लिए ऑल the best. अच्छे से पढ़ाई कीजिए, पेपर क्लियर कीजिए और नई क्लास में आ जाइए। चलो बेटा, थैंक्स फॉर वॉच गाइज।